आज चूल विच आई एक डाईयां, कडाई विच यह सी तेल पाईयां, तेल विच तलियां पूरियां, ते पूरियां सी खालियां, तो दोस्तों आज बन रही है पूरी, पूरी मैंनम बेलेंगी और हम तलेंगी हेलो एवरिवन स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल स्वाधिस्ट चूला प्लस लाइफ में तो हो चुका है अभी दिन का समय हो रहा है और तो मैंने सोचा क्यों ना ब्लॉग स्टार्ट कर लिया जाए तो यहाँ पर फूलो की माला मैं बना रही हूँ दरवाजे के लिए और मंदिर के लिए तो देख सकते हैं तो मैंने सोचा दिवाली का दिन है तो कुछ चीजे आप लोगो के साथ शेयर कर लिया जाए तो आज की ब्लोग में आप लोग को किसाँ शेयर करूंगी जैसे की माला बनाने आप लोग किसाँ मैंने शेयर किया हुआ है साथ ही साथ हमारे गुमाओं में जो है एपन दिये जाते हैं और फिर लास्ट में जो कोकिंग की रेसिपी में आप लोग के साथ शेयर करूंगी तो आई होब ब्लॉग आपको पसंद आएगा तो ब्लॉग के साथ आप बने रहिएगा तो ये देखे कुछ इस तरीके से माला मैंने बनाई थी तो तयार हैं हमारी माला तो आम के पत्तों के साथ और फूलों के साथ हमने माला बनाई तो माला बनाने के बाद अब जो हमारा दूसरा काम था ये था हमारा एपन देने का तो हमारे कुमाओं में काफी मतलब एपन देने का जो है कल्चर है रिवाज है और अभी प्रिजन टाइम में काफी जो लोग हैं वो रंगुली बनाते हैं कलर से बट जो हमारा जो टेडिशनल जो वे है दिपावली सलिवेशन का या अपने घरों को सजाने का तो इस तरीके से हम लोग सजाते हैं तो इसमें क्या है गेरवा होता है लाल मिटी से कहते हैं उसको पानी में भीगा दिया जाता है और जब भीग जाती है तो इस तरीके से कपड़ी की हैल्प से हम उसको इस तरीके से शेप बना लेते हैं और जो वाइट कलर है इसके लिए हम चावलों को भीगाते हैं और उसके बाद मिक्सर ग्राइंडर में हम उन्हें ग्राइंड कर लेते हैं और साथ ही साथ हमें यहाँ पर इस दिन लक्समी के पाउं बनाना सुब माना जाता है यह देखे तो इस तरीके से हमी जो है डिजाइन जो है हातों से हम लोग बनाते हैं और वैसे तो आज कल मतलब काफी देली में चिपकाने वाले पेइंट पे आते हैं कई बार हम उनका भी उच कर लेते हैं और कई बार एक दो देली हम लोग खुद भी लिख लेते हैं जो है पेंट करके यह देखे तो इस तरीके से जो है हम देवी के पाउं यहाँ पर बनाते हैं और आजकल तो रेडिमेट जो है जिसे दर्वाजों पर बनाये जाता है मंदिर पर बनाये जाता है आजकल तो रेडिमेट एपन वाली टाइल्स भी आती है तो इन चीजों की ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ती है तो हमारे महाँ पी जो आउटर वाला एरिया है वहीं पर ज़्यादा पेंट देने की जुरूत हमें पड़ती है और यह देखे तो इस तरीके से मैंने जो है अपने जो हमारे जो आगन था आगन में जो तो हमने देली की दरवा वहाँ पर जो है तो आप सबी को हम दोनों की ओर से एफ़ी दिवाली आप की रिवाली कैसी रही आप कमेंट करके बताईएगा और हमने दिवाली मना ली है अब जो है मीठा आमने बहुत खालिया है खटा मीठा हो जाए तो हम क्या बना रहे हैं जैसा कि आज फास्टे है हमारा तो हमने सोच क्यों हमारा त्रेदारि-ालो्त नाउटना सब्जी नाइन जा रहे हैं जायं आए आइए आपको आपके साथ मिलके बनाते हैं अगोरा जैसा की आप कर्षा थालते हैं ड़ाइंगे साबु धनिया का तर्का तरका कापी सौध कर देता है कि यह पे डिया है दाला और उसी के शाद ऐसे के साथ हम डालें चालाटा जीरा जैसर ठोड़ा जीरा हो जाता है तो उसके बाद हम एहा पे डालने वाले हैं हीग गैस निवारन गैस निवारन और सांति शांत हींग का अपना फ्रेवर भी काफी अच्छा जो है आता है आपर हींग तो अब हींग के बाद जिससे हमारी सब्जी टेस्टी बनती है बिना लसन प्याज के हम बना रहे हैं तो कि आफास के हमारा लगस्टीर्फल श्वाग बनान इसमें तुटा पर लगी एक आफ यहाँ अब हम अच्छा आता है और अब हमें नमस डाली है उसके लिए नमस हम डाल रहे हैं रह अगर्च के कि अपना बनाने के लिए जो अपसर में आपको बताया करती हूँ यह हमारा किचन किंग मसाला कि इससे हमारी स्पेसी जो तरी रसेदार सब्जया होती है उनका टेस्ट जो है काफी मत्रत अच्छा हो जाता है कि यहां पर कमाटर अच्छा दला लेते हैं तक हम पाणि डाले हैं वह जल ना और अच्छे से पग जाएं चुचाती है उसके बार एम इसमें इसमें तो सब्ज आइं तो आत्री में पीचाए करिएगा चार्या ओव्यूप्स ने तो अब्यक्त मुझेटा है पास वेज़ा हो अणिन गाल में बनाते हैं तो अग्रोम्भों की है सब्सक्राइब और मिल्सकों के घ्राईब जाता है गल्ण ओल्ण, नहीं है कि विद नेखिए हम उन ध्राइब जाते हैं प्लाइब बिखंने लोग आद से और कला बनाते हैं तो अब पानी मिला लेंगे तो आप यहां पर हम अपने आलू मिला लेंगे तो आलू को हमने पहले ही बॉयल कर लिया था और यहां पर हमने आलू हाथ से मैस कियो गया है अपर हमने अपर हम आपर नहीं है कि वह तो प्यूंकि में इसा रहता है कई बार बच्चे नहीं खाते हैं तो इसलिए अमने में जाल लें तो आप अपने तेस्ट के अकॉणिम्हा भी है कर सकते हुए तो बस हमें इसको अच्छ से लिफ कर लेना है और इसमें बतानी सकती हूँ आपको इतनी अच्छी हां पर नकलब अच्छी हां प्लू आघाने की अच्छी शुट है यहां ने हैं मुझे अच्छी नगे बुच्छी लगगी है अब इसके साथ क्या बनेगा रोडी बने गा प सब्जी और जो अंदर बनी है सुकी संसी हालू को भी की वाइब ये मजाक करने है इतना तेवाब का बबिल है सुवे से हम बिलकुल लगे हुए है और फास्ट है तो इतना ही सारे आइटम तो खेर हम नहीं बना सकते है है तो जो मेन होता है पोड़ी अंदर बनानी है तो कोड़ी और हम सब्जी जहाँ बना रहे हैं है आप हम इसे मिला लेते हैं पानी और पार जो पिस्ट फोटो ले लोगों कि तो लगबक सब्जी हमारी यहां पे आलो टमाटर की तरेदार सब्जी और कटी-कटी सब्जी हमारी तयार हो चुकि यह क्योंकि जब रत होता है तो कुछ ऐसा ही खाने का मन करता है तो गाइस अब हम इसमें डालेंगे जो हमने आप और यह प्रेश होती है तो जब हम उसका यूज करते हैं तो इसकी बात है बिल्कुल हमारे खाने को खुझबू से महका देती है तो गाइस पश्ची अले तो पीछे आप सुन रहे होंगे दिपावली का दिन है जाहिसी बात है अवास्तो आई दी तो गाइस इसके बाद हम बन आइंगे तो आपके इस ज़्यादा शेयर करेंगे हैं कि वह कुह अगो है कि अब कि अज चूल विचिया इक डाई आ हो तैल पॉरिया अदे पूरियां अध्यक खालिया तो दोस्तों आज बन रही है पूरी पूरी मैंडम बिलेंगी और हम तालेंगी करना पढ़ना जी बेख लो और पड़ेगा और बढ़ना जी जालो जी होर डालता ही और डालो जी डुपगिया मारने आने पूरियाने वो अही पूरा खाली काड़ देता ही यार है और बैसी वो सुनी पूल बनाना तुसी यो जी मैंने अब बेलना सुरू कर दिया है अब पूरी बिलने लग गई है और तेल गरम हो रहा है देखते हैं कैसी पूरिया बनती है पेल के रख लो मैं थोड़ा बहुत हमें तरड़े पेले तो इस तर्ड़े हैं से हम को रख लेना है अगर आप लोग नहीं है जोज़िक्ण तो इस तरीके से ऑईल लगाते हुए हमें इसको बेल लेना है बस पूरी का आटा गूते हैं तो इसका घ्यान रगना है कि आटा बहुत गीला ना हो और लगाके हमें इस तरीके से बेलना होता है सो गैज सर ने अपनी कमाण समाल ली है और अब स्टार्ट करते हैं चलिए सर यह देखिए गाइस पहले ही पूरी हमारी है और कितनी बढ़िया फुल के हमारी पूरी तैयार हुए बस कुछ नहीं उपपर से इसको टाइट से जुरब पैस करना होता है तो निकाल लीजे सर जो हुकम मेरा आगा यह लेजी एक हो गया अब दूसरा नमबर है यह जी आलो जी आलो जी थड़ी पूरिया ताल गई है और सुन्दर सुन्दर टेस्टी टेस्टी पूरिया कौन खाओगा प्रांजा दुस्ती खाओगे यह बलो ड़ा येस बहुलो येस तेल गरम है तो फटा पट पूरिया तल के बहार आजाती है तो आपको दबाए रखना है ताकि तेल अंतर तक जाए और पूरिया हमारी पग जाए और वाइट वाली पूरिया आप ब्राउन बन के बहार आजाए यह देखो पटा के अभी हम बागा बश्मन का निशाना तो सही पूरिया मैंने बेल भी नहीं है तो मैंने का अब जितनी भी फूरिया है उनको फटापर से मैं निपटा देती हूं कि तो आप देखिए कि I would like this कई लोग बनाते हों तो उसमें हल्का सा नमक मिलाते है अजवाइन मिलाते हैं और कसूरी मेति मिलाते हैं बट हम लोगों को हमारे प्लेन पूरी ही पसंद है तो इसलिए हमने इसमें कुछ भी नहीं मिला रहे हैं कि अब विडियों कि अच्छाओं इस व्लॉग linha घर्णार पूरी लगातो पूरी बट है इक इस अब सब्सक्राइब करें ऐसे चनल को हैं तो सब्सक्राइब करें और से शेयर नएई वीडियो में झाल झाल